Bihar board class seven geography अध्याय एट, मानव पर्यावरण के अंतः क्रिया लद्दाख प्रदेश में जनजीवन लद्दाख। जून माह में एक एक रविवार को दिनेश अपने दोस्त सोनू के घर गया हुआ था। वहाँ उसकी भेंट दिनेश चाचा से हुई, जो सेना में मेजर थे और द्रास सेक्टर में अभी अभी घर पहुँचे थे। दिनेश ने उनका अभिवादन किया और चरण स्पर्श किए। चाचा ने बहुत दुलार से दिनेश को गोद में उठाया। उसने उनकी पढ़ाई के विषय में पूछा। साथ ही चाचा ने अपना बक्सा खोलकर सामान निकालना शुरू किया। सामान में ऊनी टोपी, मोजे, स्वेटर को देखकर दिनेश ने आश्चर्य हो रहा था कि आखिर इतनी इस गर्मी में मौसम में चाचा इन गर्म कपड़ों को बक्से में क्यों रखे हुए। उसने सोनू चाचा से पूछा, चाचा जी इतनी गर्मी में आप इतने गर्म कपड़े क्यों पास रखे हैं? चाचा हँसते हुए बोले, बेटा मैं फौजी हूँ, अभी लद्दाख में तैनात हूँ। वहाँ का जीवन और मौसम यहाँ जैसा नहीं है। वहाँ और यहाँ की जलवायु बहुत अंतर है, इसलिए ये चीज़ें रख साथ रखनी पड़ती है। मालूम है लद्दाख को वहाँ की भाषा में खा पहचान कहते हैं, जिसका अर्थ होता है कि हिम भूमि अर्थात बर्फ वाली बर्फ वाली जगह। तो क्या वहाँ अभी सर्दी पड़ रही है? दिनेश ने पूछा। हाँ बिल्कुल, यह कहते हुए उन्होंने अपने बक्से में भारत का मानचित्र निकाला और जमीन पर बिछाते हुए भारत के सबसे उत्तर में कौन सा राज्य है? दिनेश ने तुरंत बोला बोल पड़ा, जम्मू कश्मीर। लेह, कारगिल, सिंधु घाट, सिंधु नदी बह रही है। है भारत के मानचित्र है यहाँ पे। लद्दाख का मानचित्र यहाँ पे दिखाया गया हुआ है। लेह, लद्दाख, कारगिल। चाचा शाबाश, अब नक्शे में गौर से देखो, लद्दाख जम्मू के उत्तर पूर्वी भाग में शुष्क शीत लद्दाख का इलाका यहाँ पे दिया हुआ है। शीत उच्च भूमि है जो तिब्बत के पठार का एक एक हिस्सा है। इस क्षेत्र में सामान्य ऊंचाई छत्तीस सौ मीटर है। अधिक ऊंचाई के कारण जलवायु शीत और हिमालय पहाड़ के विशिष्ट छाया में पड़ने के कारण शुष्क है। यहाँ सालों भर खूब ठंड पड़ती है। दिसंबर जनवरी के महीने में पानी बर्फ हो जाता है, इसलिए वहाँ मई जून के महीने में गर्म कपड़ों की जरूरत पड़ती है। बरसात के महीने में क्या क्या होता है? सोनू पूछा। पानी कभी बरसता है? हाँ, बर्फ जरूर गिरती है, पर पानी पानी की बूंदों की तरह, चाचा ने कहा। दिनेश और सोनू दोनों चकित थे। सोनू पूछा, फिर तो वहाँ पेड़ पौधे नहीं होंगे? बिल्कुल नहीं। अब अब दोनों अवाक। फिर भला जीवन कैसा होगा? दोनों एक साथ पूछ बैठे। बेटे, उस शुष्कता के कारण कारण प्रदेश उजर है और वनस्पति कम है। घाटी में कहीं कहीं पर घास एवं छोटी झाड़ियाँ मिलती हैं। सफ़ेद सफ़ेदा और वेद के वृक्ष जहाँ तहाँ मिलते हैं। सेब, खुबानी और अखरोट के पेड़ मिलते हैं। सुबह सूखे मेवे और आंवले पेड़ से ईंधन का और मकान बनाने के लिए लकड़ियाँ मिल जाती हैं। प्रायः हरियाली देखने को नहीं मिलती। यहाँ की द्रास घाटी अच्छी किस्म की जीरा पैदा किया जाता है, जो जई, गेहूँ और आलू भी पैदा किए जाते हैं। चाचा जी, वहाँ नदियाँ हैं? दिनेश ने पूछा। है ना, सिंधु नदी लद्दाख से होकर बहती है। श्योक, नुब्रा, छो आदि बड़ी नदियाँ हैं। विद्युत उत्पादन के लिए इन नदियों का पानी काफी उपयोगी हो सकता है। जहाँ कहीं भी झरने, आबादी भी उसके आसपास ही है। और जानवर? इस बार सोनू ने पूछा। यहाँ याक नाम का जानवर मिलता है जो भैंसों से मिलता जुलता है। इसके दूध का उपयोग पनीर और मक्खन बनाने के लिए करते हैं। इसके दूध का जंगली भेड़, कुत्ते और जंगली बकरियां भी मिलती हैं। इन पशुओं को दूध दूध मांस, खाल प्राप्त करते हैं। भेड़ एवं बकरी के बालों का उपयोग उप, उपयोग ऊनी वस्त्र बनाने के लिए होता है। यहाँ कंबल, टोपी, लोइयां, कपड़े और ऊन से बने जूते कुटीर उद्योग है। चाचा जी, वहाँ सड़कें कैसी हैं? बच्चों की उत्सुकता बढ़ती जा रही थी। चाचा ने थोड़ी गंभीरता से कहा, वहाँ आवागमन की सुविधा बहुत ही कम है। लद्दाख का प्रमुख शहर लेह है और सड़क मार्ग वायु मार्ग से जुड़ा है। रेल तो वहाँ नहीं नहीं है। राष्ट्रीय राजमार्ग वन से लेह को जोजिला दर्रा से होता हुआ कश्मीर घाटी से जोड़ता है। काराकोरम दर्रा कश्मीर को तिब्बत से जोड़ता है। यह दर्रा लद्दाख से होकर गुजरता है। लेह से मनाली तक एक सड़क रोहतांग दर्रे से होकर गुजरती है। इसमें बहुत बड़ी सुरंग बनाई जा रही है ताकि सालों भर लद्दाख का क्षेत्र शेष भाग संपर्क में रहे। हम सैनिक तो अक्सर हेलीकॉप्टर से आवागमन करते हैं। पगडंडियाँ ही आवागमन का मुख्य मार्ग है। बाप रे, सोनू बोला, वहाँ के लोग कैसे रह, रहते होंगे? चाचा जी हम चाचा जी क्या हम जैसे? हाँ हाँ, वहाँ के लोग हम ही जैसे होते हैं, लेकिन उनका कद छोटा और शरीर सुडौल होता है। वहाँ के निवासी ईरानी और मंगोल प्रजाति के हैं। ईरानी प्रजाति के लोग बाल्टोरो कहलाते हैं और ये मुसलमान हैं, जबकि मंगोल प्रजाति के लोग बौद्ध धर्म के अनुयायी हैं। लद्दाख लद्दाख में बौद्धों के कई बड़े बड़े मठ हैं। इन मठों में गोम्पा का को गोम्पा कहते हैं। हेमिस थिकसे, लामायुरु प्रसिद्ध बौद्ध मठ है। इन मठों के चारों ओर तरफ से रंग बिरंगे झंडे पताकाओं से घेर देते हैं, क्योंकि इनका मान्यता है कि इन पताकाओं में लिखे संदेश हवा के साथ सीधे ईश्वर तक पहुंचते हैं। यह कहने कहते हुए बक्से में डिब्बा निकाला और पेड़ निकालकर दोनों बच्चों को पेड़ा निकाला दोनों बच्चों की ओर बढ़ाए। ये पेड़े याक के दूध से बने हुए हैं, खाकर देखो। सोनू ने दिनेश से पेड़े के लिए और खाते हुए बाहर चले गए। दोनों आपस में ये बातें कर रहे थे कि एक ही देश में कितनी अलग अलग परिस्थितियां और जलवायु है। व्यक्ति किस तरह प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है। सचमुच प्रकृति हमारी कितनी मददगार है। क्या आपको नहीं लगता कि यह जिस वातावरण में रहते हैं वहाँ के जानवर, फसलें, कपड़े, वनस्पति जलवायु अनुकूल ढालने में हम हमारे सहयोगी हैं।